रात के करीब देड़ बजे हैं और पूश थाना छेतर के नेशनल 27 हाईवे अमरोख के पास एक बड़ी घटना घटित हुई है जहां एक कार एक्सिडेंट में पांच लोग घायल हो गए जिन्हें एम्बुलेंस के माध्यम से मौट लाया गया और मौट से घायलों को जहांसी सुनील और जो है जो है जो लोग इटावा के निवासी थे इनमें इनका सुनील का बेटा वेदांस जो पांच वर्सी है वो लोग एक जन्म दिन कारिकरम में उराई के लिए गए थे जब वो उराई से रातरी करीब 12 वजे के आसपास लोट रहे थे अपने जहांसी नई वस करती के लिए तभी नेशनल 27 हाईवे पूंस्थाना छेत्र के अम्रोफ की पास जैसे ही वो पहुंशते हैं उनकी कार को एक ट्रक लापरवाही से और उनकी कार उस ट्रक से टकरा जाती है जिससे वो छतिग्रस्त होती है और इस घटना में तीन लोग गंभी रूफ से घायल होते हैं अन्नु मालती और मोहर सिंग गंभी रूफ से घायल हुए जिन्हें तुरंत मौके पर पहुंची एंबुलेंस के माध्यम से च्छ सी मौट लाया गया जहां उन्हें चिक्ट सिकों ने प्रात्मे कपचार दिया और हालत गंभीर होने पर उन्हें जहांसी रिफर कर दिया गया है घटना में उनका चालक जो है उसने बताया है कि आगे से एक ट्रक ने उन्हें लापरवाही से एवाटेक किया जिसके चलते ये घटना घटत हुई है मौके पर पूंच्थाना चेतर की पुलिस घटना इस्थल पर पहुंची है और मौट परभारी संजे कुमा अन्याला न्यू 30 एक्स प्रेस टीम जहांसी